अब दोस्तों ये जो मंदिर है, ये मंदिर किनको डेडिकेट किया गया है? ये मंदिर काल्की अवतार को डेडिकेट किया गया है। अब काल्की अवतार कौन होंगे, कौन होंगे क्या मतलब है? तो दोस्तों अभी तक काल्की अवतार का जन्म नहीं हुआ है। ये विष्णु जी के दस अवतार में से एक अवतार है, तो इनका अभी जन्म होना बाकी है, वर्ल्ड के अंदर में अपीयर होना बाकी है दुनिया में, ठीक है। तो हिंदुइज्म में अगर हम देखेंगे तो लॉर्ड विष्णु जी के जो अवतार हैं उसमें से फाइनल और दसवें अवतार यहाँ पर ये काल्की अवतार माने जाते हैं। और ये जो मंदिर है ये दुनिया का स्पेशल मंदिर होने वाला है, क्योंकि ये ऐसा पहला मंदिर होगा दुनिया का जहां पर हम काल्की अवतार की पूजा करेंगे। बट अभी यहाँ पर कह सकते हो वो प्रेजेंट नहीं हुए हैं, उनके प्रेजेंट होने से पहले ही यहाँ पर उनकी पूजा की जाएगी। और यहीं पर बोला जा रहा है इस मंदिर के अंदर में दस सैंक्टम्स होंगे, अलग-अलग गर्भगृह होंगे, ठीक है, जहां पर विष्णु जी के जो दसों अवतार हैं उनको रखा जाएगा, उनकी पूजा की जाएगी यहाँ पर इस मंदिर में। क्लियर दोस्तों? अब आगे क्या है, अगर हम विष्णु जी के दस अवतार की बात करते हैं तो थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, दसों अवतार के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर खासकर आपका नाम थोड़ा विष्णु जी से रिलेटेड है, है ना, तो इसके लिए बेसिस पर तो पता ही होना चाहिए। तो पहले अवतार मत्स्य, कुर्मा, वराह, नरसिम्हा, वमन, परशुराम, राम, बलराम, बुद्धा एंड काल्की। तो काल्की अवतार यहाँ पे दसवें अवतार की बात कर रहे थे। वैसे यहाँ पर अगर हम चेंज देखें तो बलराम मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए था। बलराम जी तो शेषनाग के अवतार थे ना, है ना, तो बलराम जी की जगह शायद यहाँ पर कृष्ण जी का नाम होना चाहिए था। कृष्ण भी यहाँ पर एक अवतार हैं विष्णु जी के। तो ये विष्णु जी के दस अवतार की बात हो रही है, ये आप लोग ध्यान में रख सकते हैं।